सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। मेरा अल्ट बुनाई टिप्स चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ दोस्तों। आप लोग कैसे हैं? I hope कि आप लोग ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, आज और एक डिज़ाइन लेके आई हूँ। इस डिज़ाइन को मैंने क्रोशिया से बनाया है। तो इस डिज़ाइन का आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। इसका बच्चों के लिए स्वेटर बना सकते हैं, लेडीज़ कार्डिगन, लेडीज़ जैकेट वगैरह आप कुछ भी बना सकते हैं। इसके अलावा इसकी आप टोपी भी बना सकते हैं। देखिए, यहाँ पे मैंने एक टोपी बनाई है। ये बच्चों के लिए काफ़ी प्यारी लग रही है ये भी। देखिए, इसी डिज़ाइन की ये टोपी है। ये रानी कलर में इस तरह का दिख रहा है। यहाँ पे अच्छे से चमक रहा है, ये ऊन चमकीली ऊन है तो ढंग से इसका डिज़ाइन दिख नहीं रहा है यहाँ पे। आप इसमें देख सकते हैं कि हमारे अगर हम टोपी बनाएँ या कोई भी हम किसी भी प्रोजेक्ट में डालें तो ये किस तरह का दिखने वाला है। अगर आप टोपी ही इसका बनाना चाहें और आपके समझ में नहीं आ रहा कि इसको कैसे बनाएँ तो आप हम मुझे कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर उसका वीडियो बनाऊँगी और अपलोड करूँगी। इसके अलावा एक इस कलर का भी मैंने टोपी बनाया है, जेंट्स टोपी बनाया है मैंने ये इसी डिज़ाइन का। और इसके अलावा भी मैंने टोपियाँ बनाई हैं। देखिए, एक टोपी ये बनाई है मैंने, इसका मैं वीडियो ऑलरेडी डाल चुकी हूँ। अगर आपको ये टोपी पसंद आए तो आप मुझे कमेंट कर सकती हैं। और मैंने इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर सकती हैं। अगर आपके समझ में नहीं आता ये डिस्क्रिप्शन क्या होता है तो इसके बारे में भी अब एक वीडियो बनाऊँगी और अपलोड करूँगी, आपके समझ में आ जाएगा कि ये डिस्क्रिप्शन होता क्या है। और आप चाहें तो कमेंट कर सकती हैं और मैं वहाँ पे लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट करके आप इसका वीडियो देख सकती हैं और इस टोपी को भी आप बना सकती हैं। देखिए, एक इसी डिज़ाइन में दूसरे कलर का बनाया है मैंने, इस कलर में ऐसा दिख रहा है, ये देख सकती हैं आप। और इसके अलावा भी मैंने एक टोपी बनाई है, ये अलग डिज़ाइन है। देखिए, इसमें भी मैंने एक फ्लावर बना दिया है और ये डिज़ाइन भी है। अगर आपको ये डिज़ाइन भी पसंद आए और इसको कैसे बनाया है तो आपके समझ में नहीं आ रहा है तो आपको मैं बता दूंगी। आप ज़रूर कमेंट कीजिए आपको इनमें से कौन सी टोपी पसंद आई है, उसका मैं लिंक दे दूंगी, आप फिर उसको आसानी से बना सकती हैं, आपको खोजने में आसानी हो जाएगी। तो आप शुरू करते हैं आज का वीडियो। इसको बनाने के लिए अभी मैं छोटा सा पैटर्न बनाऊंगी यहाँ पे, तो इतना सा बनाऊंगी। मैंने यहाँ पे ट्वेंटी वन चैन डाल दी है। ट्वेंटी वन चैन में मैं छोटा सा पैटर्न बनाऊंगी। और मैं आपको बता दूं, ये डबल डिजाइन है, इसके अंदर से भी डबल क्रोशिया है। आप देख सकते हैं जो उभरा हुआ ये डिजाइन है, इसके अंदर से भी डबल क्रोशिया है। ये डबल डबल डिजाइन है। ये देखिए, अंदर से चार डबल क्रोशिया हैं, बाहर से ये उभरा हुआ डिजाइन है। तो हर एक चार चैन के अंदर ये ये डिजाइन बन के आया है। देखिए, जो ये डिजाइन है इसके अंदर चार चार डबल क्रोशिया है। इस हिसाब से आप वो कर सकती हैं, हिसाब लगा सकती हैं कि हमें कितने चैन बनाना है। चार चैन के अंदर एक डिजाइन बनेगा, चार चैन के अंदर, चार चैन के अंदर, इस तरह से आप जोड़ सकती हैं। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, यहाँ पे मैंने ट्वेंटी वन चैन डाल दी है। अब हर एक चैन में हम यहाँ पे डबल क्रोशिया कर लेंगे।
तीन चैन गिनेंगे, वन, टू, थ्री, इनको छोड़ देंगे और डबल क्रोशिया स्टार्ट करेंगे फोर्थ चैन में डाल के। एक ये भी माना जाएगा, ठीक है। तीन चैन हमने छोड़ दिए थे, एक डबल क्रोशिया यहाँ पे फर्स्ट वाला ये माना जाएगा, तो दो हो गए, तीन, चार, पाँच। इसी तरह पूरी चैन में हमें डबल क्रोशिया कर लेना है यहाँ पे। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि मैं डबल ऊन यूज कर रही हूँ, तो काफ़ी बारीक ऊन है, तो इसमें वीडियो में ढंग से दिखाई भी नहीं देता है, तो इसलिए मैं डबल ऊन यूज कर रही हूँ। आप चाहें तो अगर आपकी मोटी ऊन है तो आप सिंगल ऊन ही यूज कीजिए, ठीक है। तो इसी तरह से हम पूरे में डबल क्रोशिया कर लेंगे यहाँ पे लास्ट तक। देखिए मैंने फर्स्ट रो कंप्लीट कर ली है, पूरे में डबल क्रोशिया कर लिया है। यहाँ पे मैंने ट्वेंटी वन चैन डाले थे और तीन चैन छोड़ के यहाँ पे मैंने डबल क्रोशिया किया था, तो एक डबल क्रोशिया ये भी माना जाएगा। और पूरे में अब हमारे आ गए हैं एटीन डबल क्रोशिया, ठीक है। अब हम सेकेंड रो स्टार्ट करेंगे। सेकेंड रो स्टार्ट करने के लिए हम यहाँ पे सबसे पहले चेन डाल लेंगे। यहाँ पे हमें आठ चेन डालनी है। जिस आठ चैनों में हमारे तीन चैन का तो ये जो दूसरी रो हम कम स्टार्ट करते हैं वो आएंगे, और बाकी ये जो डिजाइन आया है इसके अंदर भी चैन है, बाकी की पांच चैन हमारे इस डिजाइन के अंदर आ जाएंगी, ठीक है। तो स्टार्टिंग में ही हमने आठ चैन करनी है, बाकी इधर को हमने केवल पांच पांच चैन करनी है इस डिजाइन को करने के लिए। आप देखेंगे अभी समझ में आ जाएगा आपका। देखिए यहाँ पे हम one two three four five six seven eight, आठ चैन किए। इसको हम ऐसे पलट लेंगे, हमारी दूसरी रो स्टार्ट होगी, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पे गिनेंगे, एक तो ये चैन हमारी यहाँ तक आ जाएगी, इसमें एक चैन ये मानी जाएगी, दो तीन चार पाँच, ठीक है। इसको छोड़ के हमने चार चैन, चार डबल क्रोशिया यहाँ पे गिन लेने हैं और वहां पे फिर इसको ज्वाइंट कर लेना है, वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको अब ज्वाइंट कर लेंगे इस चैन को। देखिए इस चैन को इस तरह से ज्वाइंट कर लेंगे, ये हमने ज्वाइंट किया। अब हम इसको पलट रहे हैं, देखिए इस तरह से हम इसको पलट लेंगे। अब इस चैन के अंदर हमने ये डिजाइन बनाना है। इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करना है, इस तरह से ऊन लेके सिंगल क्रोशिया करना है। ऐसे ऊन लेंगे और इसके अंदर डालेंगे और इसको सीधे निकालेंगे। वन टू थ्री, ये उलझ गया है, थोड़ा मैं ढंग से कर लेती हूँ इसको।
थ्री, फोर और ये फाइव। फाइव सिंगल क्रोशिया हमने यहाँ पे कर लिया है। इसी का ये डिजाइन दिखता है, देखिए, ठीक है। अब हमें फिर से ऐसे पलट लेना है, देखिए, ये देखिए फिर से हमने ऐसे पलटना है इसको, समझ रहे हैं ना आप। देखिए ऐसे किया, फिर इसको हम ऐसे पलटेंगे। फिर से हम जो, जो ये चार डबल क्रोशिया हमने छोड़ के यहाँ पे इसको अभी ज्वाइंट किया था, इनके पीछे से देखिए वन टू थ्री फोर यहाँ पे है हमारे चार डबल क्रोशिया। पीछे से हम इसको इस तरह से ये डिजाइन के पीछे से इनको ये चेन दिख रही है हमारे, इसके ऊपर से चार डबल क्रोशिया हमने करने हैं। देखिए किस तरह करेंगे, इसको ऐसे कर लेंगे और हमारे चेन दिख रहे हैं, देखिए जो फर्स्ट ये चेन दिख रहे हैं, इनके ऊपर से हमने चार डबल क्रोशिया करना है, ठीक है। यहाँ पे जाएंगे वन, अगले पे जाएंगे टू, अगले पे जाएंगे थ्री और ये फोर। देखिए हमने फोर डबल क्रोशिया यहाँ पे कर लिए। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से ये डिजाइन हमारा आ गया है। आप देख सकते हैं ये डिजाइन, फर्स्ट डिजाइन हमारा ये बन गया है, ठीक है। अब और देखिए आगे, अब यहाँ से हमने बाकी जॉइंट कुछ नहीं करना है, यहाँ पे सीधे हमें चेन कर लेनी है। One two three four five, यहाँ पे पांच चेन करनी है केवल। यहाँ तो हमने आ, आठ चेन इसलिए की थी कि क्योंकि हमारी नई दूसरी लाइन स्टार्ट हो रही थी, जिसमें से तीन चेन हमारे यहाँ पे एक ये बन जाएंगे। देखिए यहाँ पे तीन चेन की हमारी एक डबल क्रोशिया यहाँ नई रो स्टार्ट करने के लिए बन जाएगी और बाकी के पांच चेनों के अंदर हमारा ये आ गया है। तो अगले जो भी डिजाइन हम बनाएंगे इनमें हम करेंगे पांच पांच चेन, पांच पांच चेन करके हम फिर से यहाँ पे गिन लेंगे, अगले से गिनेंगे। देखिए इससे गिनेंगे वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको ज्वाइंट कर लेंगे। ज्वाइंट किया, फिर से ये ज्वाइंट किया। अब हम इसको फिर से ऐसे पलट लेंगे, देखिए ऐसे इसको पलट लेंगे और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया कर लेंगे इस तरह ऊन लेके। देखिए इसको निकाल लेंगे, वन टू थ्री फोर और ये फाइव।
फाइव टाइम इस तरह से सिंगल क्रोशिया कर लेंगे इसमें, जिसका ये डिजाइन हमें दिखेगा। ठीक है, अब फिर से हम इसको ऐसे पलटेंगे, देखिए इस तरह से पलटेंगे ताकि हम इसके पीछे से, ये तो आगे साइड है तो डिजाइन को आगे करते हुए हमने ये डिजाइन आगे किया है देखिए, और पीछे से ये चैन दिख रही है तो हम इस तरह करेंगे इसको, तो इसको ऐसे नीचे को कर लेंगे। और जो नीचे हमारे चार चैन है, ये ये चार डबल क्रोशिया है नीचे से, उसके ऊपर चार चैन दिखती है। इसकी हर एक डबल क्रोशिया के ऊपर जो चैन दिख रही है ये, इनके ऊपर से हमें डबल क्रोशिया कर लेना है पीछे से। ये आप समझ रहे हैं ना, इस तरह से यहाँ चले जाएंगे हम और डबल क्रोशिया कर लेंगे। हर एक डबल क्रोशिया चार हैं, चार के ऊपर से एक एक कर लेंगे तो चार डबल क्रोशिया पीछे से हमारे आ जाएंगे। एक, दो, दो, तीन और ये चार। देखिए नीचे से चार डबल क्रोशिया हैं तो हमें चार चेन दिखाई देंगी। ठीक है, चार चेन दिखाई देंगी हमें। ये चार डबल क्रोशिया हैं, उसके ऊपर चार चेन होती है। जब हम बुनते हैं तो चेन दिखती है, तो उसी चेन को हमने लेना है और डिजाइन को आगे कर लेना है। जो ये चीज है इसको आगे करना है और पीछे साइड से जाके चेन के ऊपर से चार डबल क्रोशिया कर लेने हैं। ठीक है, इस तरह से डिजाइन आएगा तो पूरे में कर लेंगे। अब हम फिर से करेंगे पांच chain, one two three four five, five chain किया। अब यहाँ से हम गिनेंगे, इसको छोड़ देंगे जहाँ पे हमने ज्वाइंट किया था, वन टू थ्री फोर, यहाँ पे प-, चार चेन गिन लिए हमने, तो यहाँ पे हम देखते और गिन लेंगे वन टू थ्री फोर। ये देखिए, तो इस पे हम इसको ज्वाइंट कर लेंगे इस तरह से। फिर इसको ऐसे पलटेंगे, देखिए इस तरह पलट लेंगे, ऐसे पलट लेंगे। पलटने के बाद इसमें सिंगल क्रोशिया, देखिए इस तरह से वन टू थ्री फोर और ये फाइव। ये देखिए, फिर इसको हम पलट लेंगे इस तरह से, ऐसे पलटेंगे, ऐसे पलटेंगे और पीछे हमारे चार डबल क्रोशिया हैं, इसके नीचे से ऊन लेते हुए इनमें से फिर हम डबल क्रोशिया कर लेंगे। वन टू ये डबल ऊन है तो कई कई बार एक ही मेरा पल आ रहा है ऊन तो मैं यहाँ पे दोबारा कर लेती हूँ इसको। टू, थ्री और ये फोर। देखिए, फोर चेन दिख रही है हमें, फोर चेनों को हर एक चेन के ऊपर से हम कर लेंगे। ये देखिए, ये कंप्लीट हो गया हमारे तीन डिजाइन आप देख सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से देखिएगा, बहुत प्यारा बनता है बनने के बाद, आप देख सकते हैं। टोपी भी बहुत अच्छी लग रही है। अब हम यहाँ से फिर से पाँच चेन कर लेंगे, वन टू, पूरा डिजाइन इस तरह से हम कंप्लीट कर लेंगे। देखिए यहाँ पे रॉ कंप्लीट कर ली है यहाँ पे। अब हम यहाँ पे जो लास्ट जब डबल क्रोशिया है हमारा, हमने फर्स्ट और लास्ट में पांच पांच डबल चेन डबल क्रोशिया छोड़ा था। डिजाइन के अंदर हमारे चार चार डबल क्रोशिया हैं, तो एक डबल क्रोशिया इस तरफ एक्स्ट्रा है, एक डबल क्रोशिया इस तरफ एक्स्ट्रा है। तो यहाँ पे चार के अंदर मैंने लास्ट डिजाइन बना दिया है, एक एक लास्ट वाला बचा हुआ है, इसको हम इस तरह से इसके ऊपर जो वन टू थ्री लास्ट कोना इसका लेंगे और इसको यहाँ पे डाल के लास्ट जो कोना है इस डबल क्रोशिया का, इस पे हम इसको इस तरह से डाल के यहाँ पे एक लास्ट डबल क्रोशिया भी यहाँ पे कर लेंगे। ये देखिए एक एक्स्ट्रा करना है फर्स्ट लास्ट में, ये डिजाइन के अंदर चार हैं, ये पांचवा है। तो अब हम यहाँ पे करेंगे तीन चेन, वन टू थ्री, तीन चेन करके हम इसको पलट लेंगे। अब इस लाइन में हमें फर्स्ट लाइन की तरह केवल डबल क्रोशिया करना है। हर एक डिजाइन के पीछे हमारे चार चार डबल क्रोशिया हैं, चार इसके अंदर है, ये डिजाइन है, चार इसके अंदर, चार इसके अंदर, हर एक के अंदर चार चार हैं, लास्ट में पांच हैं। तो यहाँ पे हर एक डबल क्रोशिया के ऊपर से हमने डबल क्रोशिया कर लेना है। इस लाइन में बाकी कुछ भी नहीं है। देखिए इस तरह देख लेंगे, फर्स्ट वाला ये हो जाएगा जो पांचवा है, चार हमने इसके ऊपर करने हैं, वन टू थ्री फोर, चार डबल क्रोशिया के ऊपर से हर एक डबल क्रोशिया के ऊपर चैन होती है, हर एक चैन में डालते हुए हमने चार डबल क्रोशिया यहाँ पे कर लिए। तो अब हम इसको छोड़ देना है, ये डिजाइन का बचा हुआ कोना है। अब हम अगले चार डबल क्रोशिया हैं यहाँ पे वन टू थ्री फोर आप देख सकते हैं। तो इसके ऊपर से चार चैन है, इसके ऊपर भी चार चैन के ऊपर से हमने इस तरह से क्रोशिया हुक डालेंगे और हर एक के ऊपर डबल क्रोशिया कर लेंगे और पूरी लाइन ये इसी तरह कंप्लीट कर लेंगे हम। देखिए पूरी लाइन ऐसे ही कंप्लीट करनी है। चार डबल क्रोशिया के ऊपर से चार डबल क्रोशिया हमें कर लेनी है, ना घटाने हैं ना बढ़ाने हैं, कुछ भी नहीं। देखिए ये चार हैं कर लिए हैं मैंने। अब इस, इसको छोड़ देना है, हम सीधे यहाँ जाएंगे और इसके ऊपर कर लेंगे। इसके ऊपर भी चार हैं तो चार हम यहाँ पे कर लेंगे। इसी तरह से हम इसको पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे।
मैं आपको बताना चाहती हूँ दोस्तों, मैं माइक्रम आर्ट के भी वीडियो अपलोड करती हूँ, मैं क्रोशिया की भी करती हूँ और सिलाइयों की बुनाई का भी करती हूँ। आप बुनाई से संबंधित कोई भी आपके मन में सवाल हो, कोई भी प्रॉब्लम हो आपको, आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि हमें क्या बनाना है, बताइए, तो मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगी और अपलोड करूंगी। ठीक है, कोई टेंशन नहीं लेनी है, कमेंट कर देना कि मैम हमें जो है ये चीज़ सिखाएं। ठीक है, यहाँ पे मैंने चार डबल क्रोशिया यहाँ पे कर लिए, वन टू थ्री फोर। एक हमें यहाँ पे एक्स्ट्रा करना है क्योंकि फर्स्ट और लास्ट में मैंने पांच पांच करे हैं। तो यहाँ पे इस पे चले जाएंगे हम, लास्ट डबल क्रोशिया के ऊपर से यहाँ पे क्रोशिया हुक को डालेंगे और एक डबल क्रोशिया यहाँ पे और कर लेंगे। इस तरह डालेंगे और कर लेंगे। अब यहाँ पे हमने फिर से पांच डबल सॉरी आठ चैन करने हैं यहाँ पे, one two three four five six seven eight. Eight chain करने के बाद इसको हम पलट लेंगे। इसमें तीन चैन मैंने पहले भी बताया था, ये ये लाइन बन जाएगी तीन चैन की, और चार पांच जो चैन बचेंगे उसके अंदर ये डिजाइन आ जाएगा। हम अभी इसको ज्वाइंट करने के लिए सीधे यहाँ पे चले जाएंगे, अभी गिनने की कोई जरूरत नहीं है हमें, सीधे सीधे दिख रहा है ये डिजाइन है, ये चार डबल क्रोशिया है, ये पांचवा है, ये जो पांचवा डबल क्रोशिया है इस पे चले जाएंगे हम, इसमें इसको सीधे इसको ज्वाइंट कर लेंगे। ये देखिए ये हमने ज्वाइंट कर लिया है। अब हम इसको पलट लेंगे। पलटने के बाद सीधे यहाँ पे हमने पांच पांच ऐसे सिंगल क्रोशिया करने हैं ऊन लेने के बाद। ये डबल ऊन है, हर बार मुझे दिक्कत कर रही है। देखिए इस तरह से जाएंगे, एक दो तीन चार और एक पांच, पांच कर लिए सिंगल क्रोशिया। अब हम इसको ऐसे पलट लेंगे, देखिए इस तरह से पलटेंगे। फिर से जो हमारे ये चार यहाँ पे आप देख सकते हैं चार डबल क्रोशिया हैं, ये वन टू थ्री फोर, चार चैन दिख रहे हैं हमें। इन ये देखिए वन टू थ्री फोर चार चैन दिख रहे हैं। इन हर एक चैन के ऊपर हमें चार ही डबल क्रोशिया कर लेने हैं। अभी भी हमेशा यही है डिजाइन में। ये देखिए चार चैन के अंदर हम फर्स्ट में जाएंगे, इसमें जाएंगे, एक डबल क्रोशिया करेंगे, फिर सेकंड में जाएंगे, फिर से करेंगे डबल क्रोशिया, फिर तीसरे में जाएँगे, डबल क्रोशिया करेंगे। ये चौथा चैन ये ये रहा, इसमें भी जाएँगे और ये डबल क्रोशिया कर लेंगे। ये देखिए, ये दूसरा डिजाइन हमारा कंप्लीट हो रहा। फिर से हम करेंगे पाँच chain, one two three four five, five chain करके सीधे यहाँ पे इसको ज्वाइंट कर लेंगे। यहाँ के वन टू थ्री फोर, चार डबल क्रोशिया छोड़ देने हैं, पांचवे पे जाना है हमने, यहाँ पे इसको ज्वाइंट कर देना है इस तरह से। ज्वाइंट किया, फिर पलटा, फिर इसी तरह से हम वन टू थ्री फोर और ये फाइव, फाइव सिंगल क्रोशिया किया। फिर से हम इसको पलट देंगे इस तरह से, ऐसे पलटेंगे। ये जो चेन है हमारी, ये वन टू थ्री फोर ये चेन दिख रही है, देखिए इसके ऊपर से हमने डबल क्रोशिया कर लेना है। देखिए इसी तरह ये डिजाइन आएगा। मैं इसी तरह पूरा कंप्लीट कर लेती हूँ इसको। वन टू थ्री थ्री और ये लास्ट चेन यहाँ पे है फोर। ठीक है, अब हम फिर से चेन करेंगे one two three four five, फिर से यहाँ पे ज्वाइंट करेंगे। इसी तरह ये डिजाइन बनेगा। मैं दो चार लाइन बना लेती हूँ, आपको दिखाती हूँ व्हाइट कलर में ये किस तरह का दिखता है। देखिए लास्ट में भी हमें चार डबल क्रोशिया के अंदर ये डिजाइन बनता है, तो हमें पांचवा डबल क्रोशिया यहाँ पे इस तरह से करना है। ये हमेशा करना है आपको, क्योंकि लास्ट में हमने एक एक्स्ट्रा किया था, तो हम यहाँ पे चले जाएंगे। तो यहाँ से हम एक डबल क्रोशिया यहाँ पे कर लेंगे। देखिए ये डिजाइन से एक्स्ट्रा है, ये हर एक डिजाइन के अंदर चार चार हैं, तो फर्स्ट और लास्ट में ये पांचवा है। तो अब यहाँ पे हम तीन चेन कर लेंगे, one two three four, sorry three करने थे केवल। तो अब हम इसको पलट लेंगे और पलटने के बाद हमेशा की तरह इस लाइन की तरह हमेशा इसमें डबल क्रोशिया कर लेना है। चार डबल क्रोशिया के ऊपर चार, वन टू थ्री फोर। ठीक है, तो अब हमें सीधे यहाँ चले जाना है इसके ऊपर, इसको कुछ नहीं करना है, इस गैप में डबल क्रोशिया के ऊपर जाना है और डबल क्रोशिया कर लेना है। वन टू थ्री फोर। देखिए इस लाइन में बाकी हमें कुछ भी नहीं करना है। देखिए ऐसे ही हर एक डबल क्रोशिया, चार चार डबल क्रोशिया है हर डिजाइन के पीछे, तो हर एक डिजाइन के पीछे हम चार डबल क्रोशिया कर लेंगे और एक लास्ट में ये पांचों हैं इसके ऊपर भी कर लेंगे। तो मैं इस डिजाइन को कंप्लीट कर लेती हूँ, दो चार रो कर लेती हूँ, दिखाती हूँ आपको कैसा दिख रहा है। देखिए तीन डिजाइन पूरे होने के बाद कुछ इस तरह का दिख रहा है ये डिजाइन। तो अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बाय बाय, टेक केयर, मिलेंगे अगले वीडियो में।